दोस्तों नमस्कार, मैं bhanu pratap सिंह। दोस्तों दिल्ली के सामने सवाल फिर से खड़ा हो गया है कि दिल्ली पर राज कौन करेगा, केंद्र सरकार करेगी या दिल्ली सरकार करेगी। हमें अच्छी तरीके से पता है कि दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के बीच में दिल्ली को लेकर कई मौक़ों पर संघर्ष होने लगा है और सामने भी हमारे आया है। इसी क्रम में दोस्तों रिसेंटली मामला यह है कि दिल्ली जो केंद्र सरकार है दोस्तों वो एक बिल लेके आई है लोकसभा में और वहाँ से उन्होंने पास भी करवा लिया है। जो बिल लेकर आई है दोस्तों केंद्र सरकार, उसमें ये जाहिर सी बात है, उसमें क्लियर से लिखा गया है कि उसमें एलजी को पावर दी गई है। दिल्ली सरकार अपनी पावर को लेकर चिंता में और दिल्ली सरकार उस बिल का विरोध कर रही है और कहीं ना कहीं जो सीएम की जो पावर है उसके बिल से कम हो रही है। लेकिन दोस्तों जो दिल्ली को है कुछ स्पेशल पावर भी दी गई है। article 239AA के तहत दोस्तों दिल्ली को स्पेशल प्रोविज़न दिए गए हैं, ये हम सभी को पता है। दिल्ली का जो काम करने का तरीका है वो अन्य यूनियन टेरिटरी से डिफरेंट है, अन्य केंद्र शासित प्रदेशों से अलग है, स्पेशल पावर दिल्ली को दी गई है। इसी प्रकार का संघर्ष दोस्तों हमें 2018 में भी देखने को मिला था और ये मामला सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंचा था और सुप्रीम कोर्ट में इसमें अहम भूमिका निभाई थी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये आदेश दिया था कि जो एलजी होगा दोस्तों वो लैंड, पुलिस और पब्लिक ऑर्डर से रिलेटेड जितने भी मामले होंगे उसमें एलजी की भूमिका महत्वपूर्ण होगी। कहने का सेंस ये है कि उसमें एलजी ही निर्णय ले सकता है, लेकिन इसके अलावा जितने भी मामले होंगे उसमें दिल्ली सरकार यानी कि सीएम फैसला ले सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बताया था उसी आदेश में कि जो मिनिस्ट्री है दोस्तों दिल्ली सरकार की, वो जो भी सलाह वहाँ पर एलजी को देती है उसके उसको मानने के लिए एलजी बाध्यकारी होगा। और ये भी बताया गया था कि जो मिनिस्ट्री अगर कोई भी फैसला लेती है, कोई भी निर्णय लेने जा रही है, तो उसकी सूचना एलजी को एलजी को देनी पड़ेगी। केंद्र सरकार ने यह भी साफ कर दिया था कि जो दिल्ली सरकार, जो दिल्ली जो हमारा यूनियन टेरिटरी है उसमें जो एलजी होता है वो एक प्रशासक की भूमिका निभाता है, उसको राज्यपाल की तरह हम नहीं ले सकते, ना ही राज्यपाल को जो पावर दी जाती है वो हम दिल्ली में एलजी को नहीं दे सकते, क्योंकि एलजी वहाँ का प्रशासक है ना कि राज्यपाल। संघर्ष यहीं से चालू होता है दोस्तों। यहाँ पर आप ये देख रहे होंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने कहीं ना कहीं दिल्ली सरकार को मजबूत किया, क्योंकि दिल्ली सरकार जनता के द्वारा चुनकर आती है। तो अब जब सुप्रीम कोर्ट ने ये आदेश दिया तो ऐसे में केंद्र सरकार फंस गई कि केंद्र सरकार क्या करे। तो केंद्र सरकार दोस्तों अभी जो बिल लेकर आई है रिसेंटली वो इसी की वजह से लेके आई है। उसमें उनने साफ लिखा है कि अब दिल्ली सरकार का मतलब होगा एलजी।
और जो भी निर्णय लिए जाएंगे वो एलजी के परमिशन से लिए जाएंगे और एलजी के बगैर एक भी डिसीजन नहीं लिया जा सकता। यानी कि सीएम दिल्ली का कोई भी डिसीजन विदाउट एलजी नहीं ले सकता है। यहाँ तक कि जो डे बाय डे के जो निर्णय होते हैं दोस्तों, दिल्ली सरकार जो लेती है वो भी नहीं ले सकते। हर फाइल आपको एलजी के पास भेजनी पड़ेगी और एलजी पूर्ण रूप से स्वतंत्र है कि वो उसको पास करे या फेल करे। वो चाहे तो उसको आगे बढ़ा सकता है, चाहे तो उसे रोक सकता है। और उसमें यह भी प्रावधान किया गया है, अगर दिल्ली सरकार कोई बिल लेकर भी आ रही है दोस्तों, तो उसमें जो राज्यपाल है वो चाहे तो उसको होल्ड करके भी रख सकता है अनिश्चित काल के लिए, और चाहे तो उसे डिसीजन भी दे सकता है। तो यानी कि इससे साफ जाहिर है कि अभी जो बिल लेकर आया गया है वो एलजी के लिए ले आया गया है। और उससे ये भी समझ में आ रहा है कि केंद्र सरकार अपने आप को मजबूत करना चाह रही है और एलजी के माध्यम से केंद्र सरकार दिल्ली पर राज करना चाहती है। और सीएम एक तरह से हम देख सकते हैं कि कठपुतली के रूप में काम करेंगे, क्योंकि उसके पावर कोई कोई पावर होगी नहीं। भले ही वो जनता के द्वारा चुनकर बेशक आएंगे, लेकिन अगर ये एक्ट पास हो जाता है और अगर ये लागू हो जाता है तो आप ये मानकर चलिए कि दिल्ली का जो सीएम होगा वो एक कठपुतली होगा और जैसा एलजी चाहेंगे वैसा ही कार्य होगा। लेकिन दोस्तों जो दिल्ली है दोस्तों, आर्टिकल 239 डबल ए के तहत इसको कुछ स्पेशल प्रोविज़न है। तो ये हम जान लेते हैं कि आर्टिकल 239 डबल ए क्या है। इसमें दोस्तों साफ साफ बताया गया है कि जो दिल्ली है दोस्तों, उस पर जो कानून बनाने का कार्य है, यानी कि पुलिस, लैंड और पब्लिक ऑर्डर से रिलेटेड जितने भी चीज़ें बनाई जाएंगी वो उसमें एलजी हेड होगा। और इसके अलावा जो भी कार्य होंगे वो दिल्ली का सीएम कर सकता है, यानी कि वहाँ की सरकार कर सकती है। और अब बात आती है कि अब ये प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको ये समझा दूं कि पहले क्या होता था, केंद्र में कांग्रेस की सरकार होती थी और दिल्ली में भी कांग्रेस की सरकार होती थी, तो हमें कभी भी ऐसा ये विरोधाभास देखने को नहीं मिला है। लेकिन अब क्या है दोस्तों, अब दिल्ली में किसी अन्य दल की सरकार है और केंद्र में अन्य दल की सरकार है, तो हमें साफ साफ देखने को इनके बीच में संघर्ष मिलता है। 239 डबल ए आर्टिकल में दोस्तों ये भी बताया गया था कि जो केंद्र सरकार है वो भी दिल्ली के लिए नियम बना सकती है, रूल बना सकती है। और वहीं पर दोस्तों ये भी है कि 239 डबल ए के तहत ये भी है कि उन्होंने साफ बता दिया था कि जो वहाँ का एलजी है दोस्तों वो एक प्रशासक के तौर पर काम करेगा, उसको राज्यपाल नहीं माना जाएगा, ना ही राज्यपाल की शक्तियाँ उसे कभी भी दी जा सकती हैं। तो हमें देखने को मिलता है जो एलजी है वो एक प्रशासक है, ना कि एक राज्यपाल है। और दोस्तों 239 डबल ए के तहत दिल्ली को स्पेशल प्रोविज़न दिए गए हैं और उसमें बताया गया है कि जो एलजी है दोस्तों वो पुलिस, लैंड और जो पब्लिक रिलेटेड जो भी नियम होते हैं उसमें उसको पावर दी गई है। और पार्लियामेंट भी दिल्ली के लिए कानून बना सकता है। लेकिन दोस्तों ये भी वहाँ से बात निकल कर आ रही है कि जो केंद्र सरकार जो भी नियम बनाएगी दिल्ली को लेकर वो संघीय ढांचे को मजबूत करता हो, ना कि संघीय ढांचे को कमजोर करता हो। तो वो जो भी नियम बनाएगी, कानून बनाएगी, इस बात में साफ झलकना चाहिए कि वहाँ पर वो संघीय ढांचे को मजबूत करते नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों यही बातें हैं जो आप जो चल रही हैं। लेकिन दोस्तों मेरा मत क्या है, मैं व्यक्तिगत क्या मानता हूँ, मैं यहाँ पर यही बताना चाहता हूँ कि देखिए दोस्तों, जो केंद्र सरकार है सबसे पहले तो उसकी नीयत सही नहीं है इस बिल को लाने के लिए। मैं तो ये मानता हूँ कि जब दिल्ली में सब कुछ सही ढंग से चल रहा है, आप लोकतंत्र में अगर विश्वास कर रहे हैं और भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र देश है, तो वहाँ पर जाहिर सी तौर पर है कि जनता की जो बात होगी, जनता की जो मांग होगी, उसको प्राथमिकता देनी चाहिए। क्योंकि दिल्ली सरकार को जनता डायरेक्ट से चुनती है और सीएम दिल्ली की जनता चुनती है, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं दिल्ली सरकार को ज़्यादा मजबूत होना चाहिए। हालांकि मैं इस चीज़ का विरोध नहीं कर रहा हूँ कि दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है, वहाँ पर पार्लियामेंट भी लॉ बना सकती है, केंद्र सरकार भी हस्तक्षेप करती है, लेकिन दिक्कत कहाँ आ रही है दोस्तों कि आप सीएम को बिल्कुल कमज़ोर करते नजर आ रहे हैं। ठीक है, आपके पास पुलिस है, लैंड रिकॉर्डेड जो पावर है वो भी आपके पास है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अपनी पावर वो रखिए, लेकिन जो जनता से रिलेटेड मामले हैं डायरेक्ट, उसमें कुछ अगर करना चाह रही है दिल्ली सरकार तो आप उनको आगे बढ़ाइए, ना कि उसे कमज़ोर करने की कोशिश कीजिए। क्योंकि दिल्ली सरकार को जनता के द्वारा चुना जा रहा है, तो दिल्ली सरकार का एक महत्वपूर्ण काम होता है कि वो दिल्ली के रिलेटेड जो भी काम है, लोगों से रिलेटेड काम है, वो उसको पूर्ण करें, तो वहाँ पर किसी को भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। बाकी अगर ये बिल आ जाता है, लागू हो जाता है, तो मैं नहीं समझता हूँ कि दिल्ली में फिर चुनाव कराने का कोई मायने रह जाएगा। या तो आप वहाँ से विधानसभा ख़त्म कर दीजिए, सीएम ही सिस्टम ख़त्म कर दीजिए कि पूर्ण रूप से आप अंडर में ले लीजिए, अपने सेंट्रल अपने अंडर में ले ले कि नहीं साहब आज के बाद हम ही दिल्ली पर राज करेंगे। वहाँ सीएम का जो सिस्टम है ख़त्म कर दीजिए, बात खत्म हो जाती है। जिस प्रकार से दिल्ली में विधानसभा को लाया गया था उसी प्रकार से हटाया भी जा सकता है। तो आप एक काम ये कर सकते हैं कि विधानसभा को हटा दीजिए, तो फिर कहीं कोई संघर्ष नहीं रहेगा, ना रहेगा सीएम, तो फिर आपके बीच में संघर्ष होगा ही नहीं। जब अगर वहाँ पे सीएम है और अगर आपने वहाँ विधानसभा बनाई है तो आपको फिर सीएम को पावर भी देनी चाहिए, क्योंकि सीएम सिर्फ वहाँ देखने के लिए नहीं होता है। मानकर चलिए अगर दिल्ली में कुछ गलत होता है तो जनता सीधा सवाल सीएम से करती है, ना कि वहाँ एलजी से करेगी। तो या तो आप जिम्मेदारी लीजिए कि दिल्ली में जो भी अब आगे से होगा उसकी पूर्ण रूप से एलजी जिम्मेदार होंगे, तो फिर आप सीएम को कैसे किसी भी चीज़ के लिए दोषी ठहरा जा सकते हैं। तो मैं इस प्रकार से कहना चाहता हूं कि सीएम को पावर देनी चाहिए, क्योंकि सीएम को जनता के द्वारा चुना जाता है। अगर आप सीएम को पावर देना नहीं चाहते हैं, एलजी को पावर देना चाहते हैं, तो फिर चुनाव मत करवाइए, जो विधानसभा जो वहाँ पर बनाई गई है उसको ख़त्म कर दीजिए, मामला ख़त्म हो जाएगा। लेकिन दोस्तों ये सवाल तो उठता रहेगा कि केंद्र सरकार का एक करने की क्या मंशा है, आखिर उन्हें ज़रूरत क्यों पड़ रही है ऐसी काम करने के लिए। तो ये सवाल हैं जो उठते रहेंगे। खैर मिलते हैं एक नए टॉपिक में एक नए वीडियो के साथ। Thank you so much.